आज हम अपने उस लैंड में आये हैं जहां पर अभी हमने काव सैंक्चुरी बनानी है अब जिस कटे वे पेड़ पे मैं बैठा हूँ अकेला यह जब पेड़ कटा नहीं था तो इस पर पता नहीं कितने हजारों पशु पक्षियों का निवास रहा होगा पर हमसे पहले जिसक का कांदी जी का इंटर्वियू ले रहा था तो उन्होंने भी कहा कि पशु पक्षियों को बचाने का एक एहम तरीका है कि हम रोज पेड़ लगाएं खेर मैं आपको यहां के अपडेट्स देता हूं त्रहेंबरा से जो बड़ी मुश्किल से हमने एक बड़ा गुस्से वा दो हफते पहले मैंने आपको चुम्बक के बारे में बताया था कि उसका पैर बहुत सूजा हुआ है और जब तक वो सूजन नहीं कम होगी हम नहीं बता सकते कि इसका पैर काटना पड़ेगा या नहीं तो उसकी सूजन कम हो गई है और गुड न्यूज है कि उसका आपको याद होगा कि डेजी का पैर सूर पकड़ने वाले शिकंजे में बहुत बुरी तरह फज गया था तो शिकंजा था लेकिन उसका पैर हमें काटना पड़ा था और उसकी तबियत तब से बिगरती ही जा रही है और मैं हकीकत में कहुं तो मुझे नहीं लग रहा कि उस हालात दुखदायक हो या नहीं, उस पे मेरा बस नहीं है, पर मैं दुखी हो नहीं, उस पे मेरा काफी हद तक बस है, पर मुझे लगता है कहीं पर समाद चाहता है कि हम दुखी हो और हमें वो सांत वना दे, पर मुझे सांत वना गिनी समझ की जरूरत है, और उमीद है कि आप कुमार जी का पपी को लेके फोन आया जब तक उनका फोन आया क्लीनिक बंध हो चुका था हम उसको अगले दिन लेने गए और उसका स्पाइन फ्रैक्चर है तो पपी अभी केज रिस्ट पे है और कुछ दिनों की ऑब्सर्वेशन के बाद ही पता चलेगा कि क्या वो कभी चल सकता है या नहीं फिर दिव्यांश जी जुआली से एक ऐसी गाय लाए है जिसका सींग धाय महीने पहले तूट गया था वो इसका इलाज खुद ही कर रहे थे पर उन्हें शेहर से बाहर जाना पड़ा जब तक वो वापेस आये तो जो इस घाव में इंफेक्शन था वो एक ट्यूमर में डॉक्टर अंकित का कहना है कि इस गाय के भी चांसे बहुत अच्छे नहीं है अब महराज की बात लगी है तो छोटा सा अपडेट ही है कि उसका खुर इतने ज्यादा बढ़ गए थे कि उसको चलने में दिक्कत हो रही है तो हमने उसके खुर काट गए अब देखिए हम दुखी जीवों का हम थोड़ा दुख बाट के कम कर लेते हैं मुझे इस बात का सुख है खेर आगे बढ़ते हैं बसनूर में सुशील कुमार जी को एक अबैंडनेंट डॉग मिली उसके यूटरस में काफी इंफेक्शन था तो उन्होंने उसको घर में अपने रहने के लि में फोन किया जिसका लगता था कि आगे वाला पैर टूटा हुआ है जांच पर पता लगा कि उसका जो पैर है वो बहुत पहले टूटा था और वो फ्रैक्चर हील हो चुका है जब उसका घाव भर जाएगा तो हम उसको वापिस लदवाडा में रिलीस कर देंगे अंशुल माद़ी मोग ही मदद करती है वहां पर देश सारों से विदेशैलानी आते हैं तो उनके माददन से बड़े सारे दृशी रॉड़क दोग ड़्प्षन करा देती है जो की बड़ी अच्छी बात है पर नीम हल्दी योग मेडिटेशन की तरह ये देशी डॉग का credit भी विदेशी लोग ले जाएं, इससे पहले हमें देशी लोग, देशी डॉग को popular कराना है, तो अगर आपने कोई देशी डॉग अडॉप्ट कर रखा है, तो प्लीज उसकी photo डालिए, tag करिए, hashtag देशी लोग, देशी डॉग. खेर, प्रदीप सिंध जी ने कांगडा से एक पपी के बारे में हमें फोन किया, जिसकी सड़क धुरगटना में हाथ की फूल चमडी उतर गई है, तो आप इसके लिए प्रार्थना करिएगा कि ये जल्दी से ठीक हो जाए, और आप इसके लिए एक अच्छा सा नाम भी की हैं, जिससे उन वरांडों को हवा और ठंड से बचाव मिला है, पर पांच जानवर लगभग लगभग हील हो गए हैं, और जल्द ही यहां से जाएंगे, अब जब मैं जल्द ही कह रहा हूं, यानि कि तीन से चार हफ़ते और, बैलरीनो और मंजुला इनको रीच चेक के लिए पालंपूर भेजा गया और एक्सरे के बाद पता लगा है कि तीन हफते में हम इनको रिलीज कर सकते हैं, तान सेंज इसको तानिया जी ने नगरोटा से भेजा था और उसका शोडर डिस्लोकेटेड था, कल फाइनली उसका स्लिंग उतार दिया गया है, अब वो उस प होते होते हैं, अडॉप्ट नहीं होते हैं, तो इन्हें भी हमें रिलीज करना पड़ेगा, अब जगा की इसी कमी के कारण एक बच्छडा जिसका शापूर में सडग दुर्गटना में सी इंक्रूड गया, हम उसको नहीं ला पारे, नीतू जी ने हमें इसके बारे में कॉल किया था, पर हमारे पास जगा है नहीं, तो अब वो खुद ही लोकल वेट की मदद से उसका इलाज कर रही है, अब मेरा बस चले तो मैं सारे ऐसे बच्छडे या जो डेरी के लिए लाखो करोडो बच्छडे पैदा करके छोड़ दिये जाते हैं, उन सब को कठा कर लो, पर इतना पैसा था नहीं कि वो इसका खुद इलाज करा सकें, तो हम जाके इसका निरंतर इलाज करते हैं, अब ये काफियत तक ठीक तो हो गई है, पर नौ महीने से दिन प्रति दिन ये कमजोर होती जा रही है, और वो इसलिए क्योंकि इस अवस्था में भी उन्होंने इसका दूद निकालना बंद नहीं किया, अब देखिये जानरों की मदद करने के लिए ज्यादा तर वो लोग आ गया आते हैं, जो बहुत समवेदन शील होते हैं, और जो बहुत समवेदन शील लोग होते हैं, जब ऐसी बाते सुनते हैं, तो वो डिप्रेस्ट पील करना शुरू जी गए, उनके बारे में बारी-बारी सोच के खुद को क्यों परिशान करना, लेकिन क्लीनिकल डिप्रेशन किसी चीज से भी ट्रिगर हो सकता है, और बिना किसी चीज के भी, जैसे एकदम साफ आसमान पे काली घटा आ गई हो, और इसको कुछ हद तक आप दवाईयों से, थेरपी से, मेडिटेशन से, योग से, मैनेज तो कर सकते हैं, पर ये पूरी तरह आपके हाथ में नहीं है, इसके लिए आपको सबसे ज़्यादा तो अपने परिवार वालों की सपोर्ट चाहिए, जो अनफॉर्चुनेटली भारत में इतनी मिलती नहीं है, यहाँ पे अध स्किन इंफेक्शन के लिए इलाज चल रहा है, अब जादा तर जिन डॉग्स का यहाँ पे स्किन इंफेक्शन का इलाज चलता है, जैसे जैसे उनकी स्किन सुधरती है, उनका टेम्प्रमेंट भी बदल जाता है, वो कावी खुल जाते हैं और घुल मिल जाते हैं, लेकिन चाहे उसकी skin ठीक हो रही है फिर भी बिल्कुल shut down है जब हम depressed होते हैं तो लगता है हम बड़े गहरे अंधेरे गड़े में है जिससे हम कभी बाहर नहीं निकल पाएंगे पर मैं आपको अपने वेक्तिगाद अनुभव से बता सकता हूँ कि depression में होना एक सुरंग में होने की जैसा है जिससे आप आज नहीं तो कल बाहर जरूर आएंगे समय चाहे अच्छा हो या बुरा कट ही जाता है तो याद रखिए this too shall pass